नमसकार जैनगर लाइव में आपका स्वागत है। न्याय देने में नाकाम हो रही फास्ट ट्रेक स्पेशल अदालतें। योन शोशन के पीडिद बच्चों को है न्याय का इंतजार। मधुबनी जिला के खादी भंडार के कैंपस में ग्राम विकास युवार ट्रस्ट मधुबनी के द्वारा कार्याले परिसर में प्रेस कॉन्फरेंस का आयोजन किया गया। इस मौके पर ग्राम विकास युवार ट्रस्ट मधुबनी के प्रबंध निदेशक नरेंद्र कुमार सिंग ने कहा कि राश्ट्रिय अपराध रिकॉर्ड बहूरो न्सी आर्बी की रिपोर्ट के अनुसार केंद सरकार की तमाम नीतियों, प्रयासों और वित्तिय प्रतिबधताओं के बावजूद पॉक्सों के मामलों की सुनवाई के लिए बनाई गई विशेश त्वरित अद लगेगा. साथ ही 2022 में देश में पॉक्सों के सिर्फ तीन फीसदी मामलों में सजा सुनाई गई. ये चौकाने वाले तथे एक शोधपत्र, Justice Awaits, An Analysis of the Efficacy of Justice Delivery Mechanisms in Case Age of Child Abuse से उजागर हुए हैं जिसे ग्राम विकास युवार ट्रस्ट ने जारी किया है. इस शोधपत्र को इंडिया चाइल्ड प्रोटेक्शन फांड आईसी पीफ ने तैयार किया है. आईसी पीफ और ग्राम विकास युवार ट्रस्ट बाल विवाह मुक्त भारत के सहयोगी संगठन है. आज इस बात्चित की जरूरत इसलिए परी जो अभी जो आईसी पीफ का एक रिपोर्ट आया है. उसमें देखा गया है जो कैंड सरकार की तमाम निती और प्रियास और बितिये प्रतिवत्ता के बावजूद. पॉक्सो के मामलों की सुनवाई के लिए बनाई गई बिशेश त्वरित अदालत. 31 जनवरी 2023 तक देश में 2,43,237 मामले लंबित दिखाए हैं. अगर लंबित मामलों की इस संख्या में एक भी नया मामला नहीं जोरा जाए, तो इस सारे मामले की निप्टारे में कम से कम 9 स साल लगेंगा. बिहार की बात करें तो यहां पॉक्सो के लंबित मामलों के निप्टारे में तकरीवन 26 साल लगेंगा. साथ ही 22, 2022 में देश में पॉक्सो के सिर्फ तीन फिश्दी मामलों में सजा सुनाई गई है. यह चौकाने वाले तत्थ एक सोध पत्र, Justice awaits an analysis of the efficacy of justice delivery mechanism in cases of child abuse से उजागर हुआ है. जिसे ग्राम विकास युवा ट्रस्ट जारी कर रहा है. इस सोध पत्र को इंडिया चाइल्ड प्रोटेक्शन फंग ने तयार किया है ICPF और ग्राम विकास युवा ट्रस्ट और ICPF बाल विवा मुक्त भारत के सहयोगी संगठन है. ग्राम विकास युवा ट्रस्ट मधवनी में बाल विवा, बाल सोशन और बाल ब्यापार पर काम करती है. जौन सोशन के सिकार बच्चों के लिए ने सुनिस्चित करने के लिए केंसरकार द्वारा, 2019 में एक एतिहासी कदम के जरिये फास्ट्रेक अस्पेसल अदालत का गठन और हर साल इसके लिए करोरों की रासी देने के बाबजूद, इस सोधपत्र के निसकर्स से देश के निय प्राइक तंत्र की छमता और दक्षता पर सवालिया निसान उठ रहा है, सोधपत्र में आगे कहा गया है जो जनवरी 23 तक के पॉक्सों के लंबित मामलों के निप्टारे में बिहार को 26 साल लगना, फास्ट्रेक स्पेसल अदालत जैसी भी से सिक्रित अदालत की अस्थापना का प्राथमिक उद्देश जौन उद्पीरन के मामले और खासकर जौन अपराद से बच्चों का संड़क्षन पॉक्सों से अधिनियम के मामले का त्वरित गती से निप्टारा करना था, इसका गठन 2019 में किया गया और भारत सरकार ने हाल ही में केंद्र प्राइज जोजना के रूप में इसे 2026 तक जारी रखने के लिए 1900 करोर की रासी, बजटिये रासी के आवंटन को मज़ूरी दिये, इस फास्ट ट्रेक स्पेसल अदालत के गठन के बाद माना गया कि वे इस तरह के मामलों का साल भर के भीतर निप्टारा कर लेगी, लेकिन इन अदालत में आएक कुल 2,68,038 मुकदमा में से महज 8,909 मुकदमा में ही अपराधियों को सजा सुनाई गई, तो इस तरह से एक मुकदमे के निप्टारे में नौ लाख रुपया का खर्च आ रहा है, इसमें मात्र एक अदालत 28 मामला का निप्टारा कर पाया है, साल भर में, तो अब जबकि प्रतेक विशेश अदालत में हर तिमाही 41 से 42 और साल कम से कम 165 मामले की निप्टारे की उमीद की जा रही थी, लेकिन अदालत आकरों से लगता है कि गठन के 3 साल बाद भी ये विशेश अदालत अपने तैय लक्ष को हासिल करने में विफल रही है, इनकी पीरा की कलपना भी नहीं की जा सकती है, इसके अलावा नय की तलास में इन परिवार को अक्सर असहनिये कठिनाईयों और दुस्पारियों का सामना करना पर रहा है, यह उन पर ढाये गए अत्याचार और पीरा का रोजाना याद करने जैसा और उसे रोजाना उस पीरा में जीने के समान है, जल्द से जल्द नियह ही उसे इस पीरा से छुटकरा दिला सकता है, चार हजार चार सो ब्यालिस नावालिक लड़कियों का रोजाना बाल विवाह अंतरगत नया साधी का जोरा पहनाया जाता है, इसका मतलब है जो हर मिनट तीन बच्चियों को बाल विवाह के नर्क में जोंका जा रहा है, जबकि अपराद, राष्टी अपराद, रिकार्ड ब्योरो न्सी आर्बी की हालिया रिपोर्ट कहती है कि देश में बाल विवाह के रोजाना सिर्फ तीन मामले दर्ज होते हैं, आइसी पीएस के संस्थापक भूबन विभूजी ने बाल विवाह को रोकने के लिए देश में मजबूत नीतियां करे कानून और प्रजाप्त बितिये प्रतिबद्ता के बाब जोद सजा की मामूली दरों को गंभीर चिंता का विशे करार दिया है, भूबन विभूजी ने कहा है, कानून की भावना को हर बच्चे के लिए नयमे रुपांत रित होने की जरूरत है, अगर बच्चों के जौन सोशन के अपराधियों में महज तीन प्रतिसत को ही सजा मिल पाती है, तो ऐसे में कहा जा सकता है कि कानून निरोधक उपय कारगर कारगर नहीं है, नकाम है, अगर फिरित बच्चों को बचाना है, तो सबसे जरूरी चीजिया है कि बच्चों और उसके परिवारों की सुरक्षा की जाए, उनके पुनरबास और छतिपूरती के इंजाम किये जाए, पूरा न्याइक तंत्र निचली अदालत से लेकर हाई क सुप्रीम कोर्ट जैसी उपरी अदालत तक मुकदमे को समय बध निप्टारा सुनिश्चित करें, इसी में सर पर्थम सभी फास्ट्रैक, स्पेसल अदालत संचालन हो और वे कितने मामलों का निप्टारा कर रहे हैं इसकी निगरानी के लिए फ्रेम वर्क तयार हो, इसके अलावा इन अदालतों से सम्मंद रखते हुए पुलीस से लेकर जज़ों और उसका पूरा अदालती स्टाप को पूरी तरह सिर्फ इन अदालतों के काम के लिए रखा जाए ताकि ये प्राथमिक्ता के आधार पर मामलों को अपने हाथ में लें और यह फास्ट्रैक, स्प या प्राथ रिकॉर्ड बेहों के आकरों पर आधारित यह रिपोर्ट है यह मैं अपने तरफ से कोई रिपोर्ट नहीं बोल रहा हूं और मुझे आप लोगों से भी आग्रा है जो इस विशय को आप लोग अपने अस्तर से उठाएं और इस बाल अपराथ को रोकने में को स शप्षम बनें इस तंत्र को मैं नरेंद्र कुमार सिंग ग्राम विकास युवा ट्रस्ट के प्रवंद ने देशक ग्राम विकास युवा ट्रस्ट मधवनी जिला में बाल अपराध जो बाल सूशन बाल वैपार और बाल विवाह जैसे कूरिती है उसके रोक थाम के लिए क पांडेशन के साथ मिलकर यह काम हमने बीरा उठाया है जो मधवनी में जो इसमें कमी हो यहां से समाप्त हो धीरे-धीरे कुपर था इसके लिए हम लोग काम कर रहा है धन्यवाद है अगर आप लोग भी मधवनी जिला या जैनगर से है तो जैनगर लाइफ को जरूर सब्स सब्सक्राइब कीजिए थैंक्यू